नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, कभी कभी हमारे सामने यह प्रश्न आ जाता है, सज्जन लोग पूछ बैठते हैं कि हमारी आयु कितनी है। तो पहली बात तो यह है, आयु के बारे में नहीं पूछना चाहिए। जब तक जिए प्रसन्नता के साथ जिए, खुशी के साथ जिए, अरमानों के साथ जिए, अपनी योजनाओं के साथ जिए। लेकिन फिर भी आयु परमात्मा के हाथ में है। लेकिन उसके उपरांत भी ज्योतिष शास्त्र हमें इसका इशारा देता है। तीन प्रकार की आयु होती है, अल्पायु होती है, मध्यम आयु होती है, पूर्ण आयु होती है। अल्पायु 32 वर्ष तक होती है, मध्यम आयु 64 वर्ष तक होती है। इसके ऊपर जितनी भी आयु हम प्राप्त करते हैं ये पूर्ण आयु में आ जाती है। कभी कभी जन्म के समय पर जन्म कुंडली के अंदर बालारिष्ट योग भी होते हैं, तो कभी कभी बच्चा होते ही पूर्ण हो जाता है। कभी महीने का, 2 महीने का, साल भर के अंदर अंदर जो है उसको कोई ना कोई ऐसा कष्ट आता है जिससे कि वो शरीर छोड़ जाता है। तो इन सब बातों की जानकारी। और दूसरी बात यह है, हमारे मारक दशा भी आती है। अष्टमम या युषस्थाना अष्टमा दष्टमम चयत तयोरपि व्ययस्थानम मारकस्थानम उच्यते। सप्तम स्थान और द्वितीय स्थान मारक स्थान होते हैं और उनकी जब जब भी दशा आती है तो किसी न किसी प्रकार से मरण तुल्य कष्ट देती हैं या मृत्यु भी प्रदान कर देती है। इसके साथ साथ सहयोगी द्वादशेश, षष्ठेश, अष्टमेश, इनकी भी दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा जब आती है तो ये भी हमारे लिए घातक हो जाते हैं। लेकिन फिर भी अब मैं vrishchik rashi वालों के लिए बताने का प्रयास कर रहा हूं। vrishchik rashi के अंदर तो ना, नी, नू, ने, नो, या, ई, यू, ये 9 अक्षर होते हैं। अर्थात विशाखा का एक चरण, अनुराधा और ज्येष्ठा के जो है 4-4 चरण मिलकर के और vrishchik rashi बनती है। भौम क्षेत्रे जन्म तो नवपाद फलम, मंगल इसका स्वामी होता है और 9 अक्षर होते हैं। तो पहला अक्षर है अगर तो अक्षर, तो वो धनेश्वर होता है, धन का स्वामी होता है। और ना अक्षर होता है तो यशोवान होता है, यशस्वी होता है, जीवन के अंदर, संसार के अंदर अच्छा यश प्राप्त करता है, नेम फेम प्राप्त करता है। और ना नी नी अक्षर के अंदर हो तो वो जो है भाग्यवान होता है। तीसरे चरण में महाग्निक और चौथे चरण में अगर उसका जन्म होता है तो भाषाहीन, या तो उसकी वाणी नहीं होती, वाणी होती है तो कुछ ना कुछ वाणी में त्रुटि होती है, अगर त्रुटि भी नहीं होती है तो भाषा गंदी होती है।
और पांचवें के अंदर अगर किसी का जन्म होता है, पांचवें अक्षर के अंदर किसी का जन्म होता है, और पांचवां अक्षर कौन सा होता है? ने। तो ने अक्षर पर जैसे नेम सिंह, नेमचंद आदि जो नाम होते हैं, नैन सुख, ये भी किसी का नाम हो सकता है। तो इस प्रकार के जिसके नाम हैं, ने अक्षर के ऊपर जिसका नाम आ जाता है तो वो कुल मंडन करने वाला, अपने कुल का मंडन करने वाला, निर्माण करने वाला, उसको बढ़ाने वाला होता है। और छठे अक्षर के अंदर धन धान्य में समर्थ होता है। तो ना, नी, नू, ने, नो, नो अक्षर वाला जो है वो अपने धन धान्य को बढ़ाने वाला होता है। या अक्षर पर विद्यावान होता है, या के ई की मात्रा लग जाए ई, तो वो राज्यमान्य होता है। और आठवां अक्षर नो या ई यू, यू अक्षर के ऊपर अगर किसी का जन्म होता है, जैसे युगल किशोर, युगल आनंद, ये जो नाम होते हैं ये उनके लिए थोड़ा सा ये यशोवान, यानी वो यश को देने वाले होते हैं, यशस्वी होते हैं। ऐसे जन्म लेने वालों का दूसरा महीना जो है ये कष्टकारी होता है। तीसरा वर्ष जो है वो कष्टकारी होता है। सातवां वर्ष में कोई अंग रोग होता है। आठवें वर्ष में कोई जलघात होता है, जल में गिर जाना, डूब जाना, बह जाना। और 13वें वर्ष के अंदर उनको वृक्ष घात, यानी वृक्ष के ऊपर से गिर जाना या वृक्ष का उनके ऊपर गिर जाना, इस प्रकार का जो है कष्ट होता है। और इसके पश्चात उनकी जो है 32 और 35 वर्ष में अंगरोग होता है, लोहे से चोट लगती है। 45 वर्ष में अंगरोग होता है। 75 वर्ष में अल्प मृत्यु योग होता है। अगर शुभ दृष्टि है ग्रहों की तो वहां पर उसकी जो आयु बताई है, वहां पर शास्त्र यह कहता है कि 75 वर्ष 2 महीना 7 दिन उनकी जो है आयु होती है। ज्येष्ठ का महीने में, कृष्ण पक्ष में, एकादशी तिथि, मंगलवार का दिन और जो है अनुराधा नाम का नक्षत्र और प्रथम प्रहर के अंदर ऐसे व्यक्ति अपना शरीर छोड़ते हैं। और बाकी जानकारी, अब ये जो सारी जानकारी है फिर मैं बताता हूं कि ये जन्म के नक्षत्र के आधार पर जो नाम निकला, उन अक्षरों के ऊपर जो अक्षर आता है उसका ये फलादेश है। कोई भी आदमी अपने नाम के आधार पर ना जान ले। और विशेष जानकारी के लिए नंबरों पर आप संपर्क करें।
अपॉइंटमेंट लेकर के आप अपना जो है सब कुछ विषयों के अंदर जीवन से संबंधित जो भी आपको समस्या है, संघर्ष है, उनके लिए आप कोई भी निदान प्राप्त कर सकते हैं। और आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, जिससे कि आपको ज्योतिष, वास्तु और धर्म ग्रंथों से संबंधित जानकारियां आपको प्राप्त हो सकें और उनसे आप जीवन के अंदर लाभान्वित हो सकें। नमस्कार।
हमारे यहाँ वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा पाठ, कर्मकांड, संगीत में विवाह, गृह क्लेश, काल सर्प दोष, व्यापार में रुकावट व नवग्रहों की पूजा आदि कराई जाती है। हमारे संपर्क सूत्र हैं 7838898421। देवज्ञ सच्चिदानंद वशिष्ठ जी से वास्तु, ज्योतिष, वैदिक अनुष्ठान, पूजा पाठ, महामृत्युंजय पाठ, शतचंडी पाठ, बगलामुखी पाठ, भैरव अनुष्ठान आदि। राशि रत्न, रुद्राक्ष, कवच आदि हेतु संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं 7838898421। हमारी वेबसाइट है www.Shree Vashishth.com।